नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं पार्ट थ्री। और ये जो वीडियो है दोस्तों, जैसे कि मैंने आप सभी को पहले बताया था कि हम अपने चैनल पर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके आर्मी के एग्जाम्स में प्रीवियस ईयर में आ चुके हैं, कम से कम पाँच साल के पेपर्स को मैंने दोस्तों कंपाइल किया है और उनमें से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनके लिए मैं ये 500 क्वेश्चंस में कवर करने वाला हूं। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा और जब तक इस पार्ट के इस वीडियो के दोस्तों 500 क्वेश्चन ना हो जाएं, हम पार्ट वाइज डेली पार्ट में लेके आएंगे। ठीक है, एक पार्ट में 15 क्वेश्चंस होंगे। तो कहने का मतलब यह है कि जब तक पूरे 500 क्वेश्चन ना हो जाएं आप हमारे वीडियो को डेली देखते रहें, क्योंकि मैं आपको गारंटी दे चुका हूं कि आपके दोस्तों जो साइंस के और जीके के 30 क्वेश्चंस होंगे वो इन्हीं 500 क्वेश्चंस में से आने हैं। ये मेरी 100% गारंटी होगी। ठीक है, तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। ये जो क्वेश्चन है मैं ऑलरेडी करा चुका हूँ, दो पार्ट, आज है इस वीडियो का तीसरा पार्ट। ठीक है, तो आज हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 31 से। ठीक है, तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 31 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 है, in which year did the last did the first train start in India? Bharat में पहली बार रेल किस वर्ष शुरू की गई? ऑप्शन है आपके उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ तिरपन, सत्रह सौ चौरानवे या फिर अठारह सौ चौरानवे। तो दोस्तों भारत में जो पहली रेल थी वो मुंबई से ठाणे के बीच स्टार्ट की गई थी और ये ट्रेन दोस्तों अठारह सौ तिरपन में स्टार्ट की गई थी। ठीक है, तो question number three sorry thirty one का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी। ठीक है, अठारह सौ तिरपन। जल्दी जल्दी हम क्वेश्चंस को कवर करते हुए चलेंगे जिससे वीडियो जो है वो ज़्यादा लंबी ना हो और आपकी प्रैक्टिस भी हो जाए। क्वेश्चन नंबर 32 है दोस्तों आपका, मैकाल की पहाड़ियों में अमरकंटक पठार किस नदी का उद्गम स्थान है? ऑप्शन है आपके नर्मदा, गंडक, घग्गर और चंबल। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 32 का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए नर्मदा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, question number 33। Question number 33 है दोस्तों, Santosh trophy and Subroto cup are associated with. ठीक है, संतोष ट्रॉफी और सुब्रतो कप किस खेल से संबंधित हैं? ऑप्शन हैं आपके, मैं थोड़ा सा ऊपर को स्क्रॉल कर देता हूं जिससे आपको सारे ऑप्शंस दिखाई देने लगे। ऑप्शन हैं आपके क्रिकेट, बास्केटबॉल, फुटबॉल या फिर हॉकी। तो क्वेश्चन नंबर 33 का दोस्तों राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी फुटबॉल। ठीक है, सुब्रतो कप और संतोष ट्रॉफी जो हैं वो दोनों ही दोस्तों फुटबॉल से संबंधित हैं। क्वेश्चन नंबर 34 की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो की दोस्तों जो 500 क्वेश्चंस की PDF फाइल होगी आप इसको बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर पाएंगे।
लेकिन दोस्तों इस फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड करना पड़ेगा आपके लिए। तो इसके लिए दोस्तों टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, लेकिन आपको इस वीडियो की जो PDF फाइल मिलेगी वो 500 क्वेश्चन कवर होने के बाद ही मिलेगी, ठीक है। लेकिन मैं आपको वादा करता हूँ बिल्कुल फ्री में आपके लिए इस वीडियो की PDF फाइल में अपलोड कर दूंगा। क्वेश्चन नंबर 34 है दोस्तों, which of the following rivers make an estuary. निम्नलिखित में से कौन सी नदी एक मुहाना बनाती है? ऑप्शंस हैं गोदावरी, कृष्णा, नर्मदा और महानदी। तो क्वेश्चन नंबर 34 का दोस्तों राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी नर्मदा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 35। क्वेश्चन नंबर 35 होगा दोस्तों, महिलाओं के लिए राष्ट्रीय कमीशन की स्थापना कब हुई? When was the national commission for the women setup? ठीक है, 35 नंबर क्वेश्चन है, इसके ऑप्शन हैं आपके 1992, 1994, 1996 एंड 1990। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि महिलाओं के लिए राष्ट्रीय कमीशन की स्थापना कब हुई थी? तो महिलाओं के लिए राष्ट्रीय कमीशन की स्थापना हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ बानवे यानी कि 1992 के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर 36। क्वेश्चन नंबर 36 है दोस्तों, in which continent is the Atacama desert located? किस महाद्वीप में अटाकामा मरुस्थल स्थित है? ऑप्शन है आपके एशिया, यूरोप, अफ्रीका और दक्षिणी अमेरिका। तो क्वेश्चन नंबर 36 का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी दक्षिणी अमेरिका, ठीक है। दोस्तों मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, एक बार फिर से बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो में जो 500 क्वेश्चंस होंगे वो 500 क्वेश्चन दोस्तों हमने प्रीवियस ईयर्स के पाँच करीब 5 साल के पेपर हमने कंपाइल किए हैं, जिनमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मुझे मिले हैं उनको मैं इस वीडियो में सॉरी इस पार्ट में शामिल करने वाला हूं, ठीक है। तो पूरे के पूरे क्वेश्चंस आपको देखने हैं और PDF फाइल आपको बिल्कुल फ्री में उपलब्ध करा दी जाएगी। क्वेश्चन नंबर 37 है, Ashwini Ponnappa is associated with which game? Ashwini Ponnappa का संबंध किस खेल से है? ऑप्शंस हैं फुटबॉल, हॉकी, बैडमिंटन या फिर शतरंज। तो क्वेश्चन नंबर 37 का दोस्तों राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, ठीक है दोस्तों, अश्विनी पोनप्पा का संबंध बैडमिंटन से है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 38। क्वेश्चन नंबर 38 है दोस्तों, the call Delhi Chalo was given by. Delhi चलो का यह नारा किसने दिया था? ऑप्शंस हैं लाला लाजपत राय, सुभाष चंद्र बोस, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या फिर महात्मा गांधी। तो दोस्तों दिल्ली चलो का नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। तो 38 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 39 और क्वेश्चन नंबर 39 होगा दोस्तों, काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है। मैं किसी भी क्वेश्चन के लिए ये नहीं बोलूँगा कि ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं आपको ये पहले ही बता चुका हूँ कि इस वीडियो में और इस 500 क्वेश्चन की सीरीज में दोस्तों ये सारे के सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 39 है, which country is known as the land of the midnight sun? मध्यरात्रि का सूरज का देश किसे कहते हैं? ऑप्शंस है नॉर्वे, बेल्जियम, चीन या फिर जापान। तो क्वेश्चन नंबर 39 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, नॉर्वे के लिए दोस्तों मध्यरात्रि यानी कि मिडनाइट सन का देश जो है वो कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 है दोस्तों, अढ़ाई दिन का झोपड़ा in Ajmer was built by. Ajmer में ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? ऑप्शन हैं आपके कुतुबुद्दीन ऐबक, फिरोज शाह तुगलक, इल्तुतमिश और अलाउद्दीन खिलजी। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप ये रट लीजिए कि ढाई दिन का जो झोंपड़ा है दोस्तों वो अजमेर में है और अजमेर कहाँ पर है? राजस्थान में है। और इसका जो निर्माण करवाया था वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। क्वेश्चन नंबर 40 का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 की तरफ चलने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी कि दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक जरूर करें। क्वेश्चन नंबर 41 है, a bullet fired from the rifle has, बंदूक से छोड़ी गई गोली में होती है। ऑप्शन है आपके गतिज ऊर्जा, दोनों गतिज या फिर स्थितिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों बंदूक से छोड़ी गई गोली में कौन सी ऊर्जा होती है? गतिज ऊर्जा होती है, ठीक है, यानी कि काइनेटिक एनर्जी। क्वेश्चन नंबर 42 की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर दोस्तों जो आपके क्वेश्चंस आने वाले हैं बिल्कुल मिक्स क्वेश्चन होंगे। इसमें आपके साइंस के भी होंगे और आपके सामान्य ज्ञान के भी होंगे, क्योंकि मैं आपको बता चुका हूं कि आपके जो 30 नंबर के क्वेश्चंस हैं उनकी गारंटी मेरी है। तो दोस्तों यहाँ पर साइंस के और जीके के सभी प्रकार के क्वेश्चंस ही यहाँ पर होंगे। क्वेश्चन नंबर 42 है दोस्तों आपका, vulcanised rubber was invented by. Vulcanised rubber का आविष्कार डैश द्वारा किया गया था। ऑप्शंस हैं John White Dunlop, Robert William Thomas, Kirkpatrick Macmillan या फिर चार्ल्स गुडियर। तो दोस्तों वल्कनाइज्ड रबड़ का जो आविष्कार किया था वो किया था चार्ल्स गुडियर ने। तो यहाँ पर option D question number 42 का बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 होगा हमारा, the botanical name of tea is, चाय का वनस्पतिक नाम है। ऑप्शंस हैं ट्रिटिकम, कैमेलिया सिनेंसिस, रूबिसिया, रूबियासिया और मंगीफेरा इंडिया। तो दोस्तों मंगीफेरा इंडिका। तो क्वेश्चन नंबर 43 का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी कैमेलिया सिनेंसिस, ठीक है। चाय का जो वनस्पतिक नाम यानी कि बॉटनिकल नेम है वो क्या है? कैमेलिया सिनेंसिस है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 44 और क्वेश्चन नंबर 44 है दोस्तों, dialysis is used for the treatment of. Dialysis का प्रयोग डैश के इलाज में किया जाता है। ऑप्शंस हैं हृदय दुर्बलता, गुर्दे की निर्बलता, मस्तिष्क रोग या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको बता दें कि डायलिसिस का जो प्रयोग किया जाता है वो किडनी फेलियर के लिए किया जाता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा। और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, लेकिन आपको डरना नहीं है। मैं आपको बता चुका हूं दोस्तों कि पार्ट वाइज हम इस वीडियो के इस सीरीज के 500 क्वेश्चन आपको अलग अलग वीडियोज़ में लेकर आएंगे और जब ये 500 क्वेश्चन हमारे लिए आपके लिए मिल जाएंगे उसके बाद हम एक फुल वीडियो बनाएंगे 500 क्वेश्चन की, जो कि 2 से 3 घंटे की होगी और पूरे क्वेश्चन हम एक बार फिर से आपको रिवाइज कराएंगे। तो क्वेश्चन नंबर 45 और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अस्थायी निकायों के नियम को डैश द्वारा खोजा गया था।
ऑप्शन है आपके Eli Waterman, Newton, Heinrich Hertz और आर्किमिडीज। तो दोस्तों अस्थायी निकाय के नियमों को किसके द्वारा खोजा गया था? आर्किमिडीज। तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस जरूर कर लें। तो चलिए कल फिर मिलेंगे इस वीडियो का आगे के क्वेश्चंस लेके। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।